दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Thaai Casting Limited के आने वाले IPO पर। कंपनी का जो है पूरा का पूरा बिजनेस मॉडल इसमें समझने की कोशिश करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि कंपनी ने ये IPO क्यों जारी करने की सोची और साथ ही साथ ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस IPO में APPLY करना चाहिए या AVOID करना चाहिए। वैसे मैं आपको ये बता दूं कि ये IPO SME कैटेगरी में लिस्ट होने वाला है, तो यहाँ पर आपको रिवार्ड तो अनलिमिटेड मिलेगा लेकिन रिस्क भी आपका पूरा का पूरा 100% स्टेक पे रहेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इस कंपनी की स्थापना यानी कि इनकॉर्पोरेशन हुआ था जून 2010 में। कंपनी करती क्या है, कास्टिंग से तो आप समझ ही गए होंगे। Thaai Casting Limited is an automotive ancillary company. देखिए ऑटोमोबाइल सेक्टर की कंपनी है ये, ऑटो एंसिलरी कंपनी है ये। ऑटो एंसिलरी आप जानते होंगे, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जैसे मदरसन सुमी हो गया, मदरसन वायरिंग हो गया, ये सारी कंपनियां हैं। उसी तरह से यहाँ पर ये कंपनी है, छोटी सी कंपनी है, SME बोर्ड पर स्पेशलाइज कर रही है ये हाई प्रेशर डाई कास्टिंग में, as well as precision machining of both ferrous and non ferrous material. Ferrous और नॉन मटेरियल दो प्रकार के जो है कि जो मेटल होते हैं उससे बनने वाले जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो ये प्रोड्यूस करती है। And induction heating and quenching. The company has three business vertical. तीन प्रकार का इसका प्रोडक्ट देखिए होता है। हाई प्रेशर डाई कास्टिंग होता है और machining of ferrous and non ferrous और इंडक्शन ऑफ हीटिंग क्वेंचिंग। तो ये तीन कैटेगरी में ये कंपनी डील करती है और इसके काम के लिए कंपनी को IATF से सर्टिफिकेशन प्राप्त है। अब देखिए, देखने वाली बात यह है कि कंपनी कह रही है कि उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है वो है नो तिरुवल्लूर तमिलनाडु में, और कंपनी ऑफर करती है wide range of automotive component such as engine mounting support bracket, transmission mounts, fork shift housing, steering wheel armature, electric connectors, YFG base frame, left hand drive side और बोथ राइट हैंड साइड और housing, top cover and more. तो इस तरह के प्रोडक्ट्स इसमें कंपनी डील कर रही है। The company has a die making facility for new product development according to required specification. और डाई मेंटेनेंस प्रोसेस जो इनका किया जाता है वो बहुत ही, ये कंपनी का कहना है कि एटमॉस्फेयर के साथ किया जाता है, जिससे कि उसका एक लॉन्गर लाइफ स्पैन हो। 30 सितंबर 2023 के तक कंपनी ने 132 कर्मचारियों को अलग-अलग डिपार्टमेंट में नौकरी दी हुई है। तो ये वेबसाइट है जो कंपनी के है, जिसमें कि अलग-अलग प्रकार के जो कंपोनेंट है वो आप देख सकते हैं। ये सारे जो कंपोनेंट है वो आपकी गाड़ियों में लगते हैं।
तरह तरह के कंपोनेंट हैं जो कंपनी तैयार करके डिफरेंट डिफरेंट जो ऑटो मेकर्स हैं उसको सप्लाई करती है। ये आप देख सकते हैं ढेर सारे, और इसको कंपनी अपनी डाई मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी में फैक्ट्री में तैयार करके सेल करती है। कंपनी के बिजनेस मॉडल को समझने के बाद आइए समझ लेते हैं कंपनी का फाइनेंशियल परफॉर्मेंस क्या रहा है। एसेट्स की बात करें दो हज़ार तीन सौ उन्यासी लाख, देन तीन हज़ार सात सौ बावन लाख, देन पाँच हज़ार चार सौ अंठानवे लाख। तो यहाँ पर ये देखना होगा कि ये जो बोरिंग्स है, ये जो एसेट्स है, क्या वो बोरिंग से बैक्ड है। तो लगातार आप देख सकते हैं कि कंपनी की बोरिंग्स भी जो है वो बढ़ती चली जा रही है। तेरह सौ तेरह लाख रुपए से ये बढ़ते हुए डबल से भी ज़्यादा आ गई है। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि उसका तेईस सौ से चौवन सौ के आसपास एसेट्स में वहाँ पे दिख रहा है। रेवेन्यू की बात करें दो हज़ार अड़तालीस लाख, देन तीन हज़ार आठ सौ इकतालीस लाख, देन चार हज़ार नौ सौ एक ग्यारह लाख, यानी कि दो हज़ार वाला जो रेवेन्यू था दो हज़ार इक्कीस में वो ऑलमोस्ट डबल हुआ बाईस में ही, और बाईस के बाद ये आपको दिखाई दे रहा है पाँच हज़ार लाख यानी कि पचास करोड़ के आसपास। फिलहाल छः छः महीने में इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस यानी कि सात महीने का अगर जो आप रेवेन्यू देखेंगे तो वह है चार हज़ार आठ सौ अड़तालीस लाख। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें चालीस लाख, एक सौ पंद्रह लाख, पाँच सौ तीन लाख, यानी कि प्रॉफिट आपका जस्ट डबल हो रहा है और उसके बाद पाँच गुना हो गया। एंड देन अभी सात महीनों में आठ सौ साठ लाख रुपए है, यानी कि आठ करोड़ साठ लाख। नेटवर्थ फिलहाल कंपनी का चार हज़ार एक सौ सोलह लाख है और कंपनी के पास रिजर्व जो है वो छः सौ बीस लाख यानी कि छः करोड़ बीस लाख। तो इस तरह से कंपनी का आप देख सकते हैं कि टॉप लाइन और बॉटम लाइन दोनों यहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से बढ़े हुए नज़र आ रहे हैं कंपनी के पास, लेकिन आपको यहाँ कुछ लोन्स नज़र आ रहे हैं। अब आप आर ओ सी ई की बात करेंगे यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड वो थर्टीन परसेंट है। डेट टू इक्विटी रेशियो one point eight five है जो कि मेजर कंसर्न है। डेट यहाँ पे कंपनी ने ज़्यादा ले रखा हुआ है। Are return on net worth forty percent है। यहाँ पर नजर डाल लेते हैं कंपनी के पैट मार्जिन के ऊपर। Profit after tax margin year 2020-21 में 1.97 परसेंट था, फिर उसके बाद 2021-22 में 3 परसेंट, एक 22-23 में 10 परसेंट और अभी सात महीने की बात करेंगे तो 19 परसेंट है। तो ज़बरदस्त तरीके से पैट मार्जिन आपको बढ़ते हुए नजर आ रही है जो कि एक अच्छा साइन है। एवरेज ईपीएस लास्ट तीन साल की बात करेंगे तो केवल एक रुपये पचहत्तर पैसे है। Return on net worth last तीन साल का एवरेज 27 परसेंट। प्री आईपीओ में प्राइस टू बुक है 5.64 और एनएवी है 13, तो ये काफी ज्यादा प्री आईपीओ की बात करेंगे तो महँगा नजर आएगा। आईपीओ की बात की बात करेंगे तो भी 2.53 है और एनएवी है 30 की। और अगर आप एफ वाई ट्वेंटी फोर के अर्निंग्स को जो कि सात महीने की है उसको एनुलाइज करेंगे तो अट्ठारह रुपये यहाँ पर पीई रेशियो है जो कि आपको यहाँ पे काफ़ी ठीक ठाक नजर आ रहा है। तो यहाँ पर जिस बिजनेस मॉडल में कंपनी ऑपरेट कर रही है वहाँ पे इमेंस अपॉर्चुनिटी है ग्रो करने की। वैसे अपॉर्चुनिटी के साथ साथ आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि कंपटीशन भी है, काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनियां इस सेक्टर में काम कर रही हैं जो ऑलरेडी स्टैब्लिश्ड भी हैं। कंपनी के टॉप लाइन की बात करेंगे, कंपनी के बॉटम लाइन की बात करेंगे तो लगातार वो इम्प्रूव हो रहा है, तो ये एक अच्छी बात है। कंपटीशन में कभी भी इस तरह की छोटी कंपनियां जो है वो गायब भी हो सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये SME company है, छोटी कंपनी है, तो आप देख सकते हैं कि अचानक से इसकी टॉप लाइन बढ़ती हुई आपको लगातार तीन साल में नजर आई थी, तो उसका ही आपको यहाँ पर परिवर्तन बॉटम लाइन में यानी कि नेट प्रॉफिट में भी दिख रहा है। बिजनेस मॉडल की बात करेंगे या ओवरऑल आप इकोनॉमी की बात करेंगे, ऑटोमोबाइल सेक्टर ग्रो कर रहा है और वो बदल भी रहा है। ऑटोमोबाइल सेक्टर में अभी फ़िलहाल ग्रीन एनर्जी की तरफ सारा कुछ शिफ्ट हो रहा है, तो उस हिसाब से अगर कंपनी अपने आप को ढालने में सफल रहेगी और एडॉप्ट कर लेगी तो यहाँ पर कंपनी के लिए एक अच्छा अवसर होगा, इसमें कोई दो राय की बात नहीं है। लेकिन क्योंकि इनके फाइनेंशियल्स काफ़ी छोटे होते हैं, SME बोर्ड पे होते हैं, तो यहाँ पर रिस्क भी काफ़ी ज़्यादा होता है। अब अगर फ्रेंड्स वैल्यूएशन की बात करेंगे तो वैल्यूएशन यहाँ पर काफ़ी सस्ते तो नहीं कहे जा सकते, एक फेयरली प्राइस्ड ये IPO आया हुआ है। तो अगर आप यहाँ इस कंपनी के gmp की ट्रेंड की बात करेंगे तो फिलहाल ये 24% के आसपास gmp चल रहा है। तो वैल्यूएशन के बाद gmp को देखने के बाद ये कहा जा सकता है कि फिलहाल यहाँ पर अगर कोई listing गेन के लिए ही केवल जाने की कोशिश कर रहा है तो फिलहाल उसको वेट करना चाहिए और देखना चाहिए कि क्या ग्रे मार्केट में और डिमांड एनालिसिस में डिमांड क्या आ रही है। डिमांड ग्राफ एक बार वेबसाइट पे, एनएसई की वेबसाइट पे ज़रूर देख लेना चाहिए कि क्या इसमें परिवर्तन, क्या इसमें किसी तरह का कोई अपॉर्चुनिटी है। फिलहाल कुछ और भी जानकारी इसमें प्राप्त कर लेते हैं। ये IPO फ्रेंड्स 15 फरवरी को खुलेगा और क्लोज होगा 20 फरवरी को। 10 रुपए का इसका फेस वैल्यू होगा, तिहत्तर से सतहत्तर रुपए का इसका प्राइस बैंड है और लॉट साइज 1600 शेयरों की है। टोटल इशू साइज जो है वो सैंतालीस करोड़ बीस लाख रुपए का है और सभी के सभी फ्रेश इशू हैं और ये IPO लिस्ट होगा एनएसई SME बोर्ड पर। अगर आपको ये IPO मिल गया तो आपके डीमैट अकाउंट में 22 तारीख को क्रेडिट होगा और नहीं मिलने पर पैसा रिफंड होगा 22 फरवरी को ही। और listing डेट जो होगी वो 23 फरवरी ये होगी। क्यूआईबी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर 50% का रिजर्वेशन है, रिटेल कैटेगरी में 35% का और एनआईआई एचएनआई में 15% के लिए रिजर्व है। रिटेल मिनिमम एक लॉट के लिए सोलह सौ शेयरों के लिए एक लाख तेईस हज़ार दो सौ रुपये के लिए APPLY करेंगे और रिटेल में मैक्सिमम भी एक लॉट ही है और एचएनआई में मिनिमम दो लॉट के लिए बत्तीस सौ शेयरों के लिए दो लाख छियालीस हज़ार चार सौ। इस IPO से मिलने वाले पैसे का प्रयोग कंपनी अपने कैपिटल एक्सपेंडिचर में करेगी, यानी कि आ, अपने कैपेसिटी एक्सपेंशन में करेगी और इसके साथ साथ जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए और भी और इस इश्यू को के खर्च को करने के लिए करेगी। तो कुल मिला के फ्रेंड्स अभी फिलहाल listing गेन के लिए जाना थोड़ी जल्दीबाजी होगी, आपको वेट करना चाहिए और थोड़ा सा इसका डिमांड एनालिसिस मार्केट में देख लेना चाहिए कि किस तरह से यहाँ डिमांड बढ़ेगी और साथ ही साथ gmp का जो ट्रेंड है वो क्या जाने वाला है।
इसके साथ ही साथ लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म की बात करेंगे तो यहाँ पर वेरी हाई रिस्क लेने वाले जो ट्रेडर हैं, जो इन्वेस्टर है, वो यहाँ पर अपना पैसा पार्क कर सकते हैं, अपना पैसा यहाँ लगा सकते हैं। इसके साथ साथ अगर बात की जाए लॉन्ग टर्म के लिए या फिर मीडियम टर्म के लिए निवेश करने के लिए, तो यहाँ पर वो लोग जो काफ़ी ज़्यादा रिस्क लेना पसंद करते हैं वो अपना पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो रिस्की इन्वेस्टर्स के लिए यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी बन रही है। कंपनी अगर अच्छा करने में सफल रही, जिस तरह से कंपनी ने पिछले तीन साल में अपना रिजल्ट दिया है, उसी तरह से अगर अच्छा करने में कंपनी सफल रही तो यहाँ पर एक अच्छा खासा पैसा बन जाने की संभावना है। लेकिन यहाँ रिस्क भी काफ़ी ज़्यादा रहता है, क्योंकि SME बोर्ड पे लिस्ट होने वाले IPO की जो लिक्विडिटी है वो काफ़ी कम रहती है। तो इस तरह से आप इस IPO को एनालाइज करें। कोई भी एक्शन लेने के पहले फ्रेंड्स अपने आप financial advisor से जरूर संपर्क करें। ये वीडियो केवल एक एजुकेशन पर्पस से बनाया गया है, उसके अलावा इस वीडियो को आप किसी भी तरह का एडवाइस ना समझें। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you so much.